कर दे क्यों बात करते हैं तो पर इंटाइफ़ेक्ट के बारे से बारे से कि बुर्ण आफक्त के बारे में जाने बोलते फिरेंटाइफ़ेक्ट इसका spelling देखने दिजीगा, फेर इंटाइफेट, ठीक है, फेर इंटाइफेट, ठीक है, यह वाले इफेट के बारे माँ बात करते हैं, ठीक है, जनरली कहाने है, लांग transmission line, के long transmission line जो होती है, जब अपन उस line के बात करें तो उस line में उसका capacitance होता है, shunt में जो अपन capacitance दिखाते है, long transmission line हो जाए है, medium transmission line हो जाए, तो उस transmission line कcan capacitance है at high voltage पो Himama होता है, मतलब हो делать high voltage transmission line होती है, तो उसमें charging capacitance होता है, उसको अपन generally neglect नहीं कर सकते हैं, तो उसको निगलेक नहीं करते हैं in case of medium transmission line and long transmission line, तो उस case में जो capacity transform होते हैं उसकी वज़े से at no load condition पे charging current आती है, कहां पे at no load condition पे charging current आती है, और उस charging current की वज़े से at no load पे या light load condition पे, जो sending inside के voltage होगी, these voltage will be less than the receiving end voltage, मतलब क्या, देखें long transmission line के लिए pi model consider करके उसको समझा रहो आपको, पाई model consider कर रहा हूं है, तो आप लोग देखेगा है, रिजिस्टंस है transmission line का, यह उसका reaklden से, ठीक है, और पाई model में consider कर रहा हूं तो यहापर आ जाएका आपके पास capacitance, ठीक है, यहापर आ जाएका आपके पास capacitance, ठीक है, और यहापर आ जाएका آپ यह वसको आप लिख सकते हो, y by 2, this is also equals to y by 2, actually क्या आएगा, j omega c by 2, तो फिर omega c by 2 आएगा यहापर, यहापर भी omega c by 2 आजाएगा, कैसे है कि अगर आप उसके equivalent लिक रहे है, ठीक है, इस तरीक से दोनों से यह लगा दोगे, तो आजाएगे चीज़, यहाजाएगा आपके पा साइड की करन्ट, this is i, this is what ic, और यह जो आएगा आपके पास, इसको में ic डैश बोलता हो, ठीक है, और इसको में ic बोल रहे हो, यहाँ सो जो करनाट आएगे, this is what sending end-side करनाट is, और यहापर जो इसके अक्रस में voltage होगी, this is what vs, यह क्या होगी, आपके पास vs voltage होगी, ठीक है, similarly, is is equals to what cvr, plus what d times of ir, plus what d times of ir, इस तरीके से, ठीक है, अगर मैं बात करूँ तो transmission parameters की case में, अगर मैं उसको बात करूँ तो देखे, उसको क्या, पाइ मोडल की बात चल रहे है, ठीक है, तो यह पाइ मोडल है, ठीक है, तो at no load की बात करूँ मैं, at no load, at no load, ir equals to what 0, अब Vs is equals to what a times of vr, plus b, plus b multiply by 0, ठीक है, plus b multiply by 0, so this will be equivalent to what a times of what vr, a times of what vr, similarly, I will write it for is equals to what c times of vr, plus d multiply by what ir is equals to 0, ir is 0, so this is nothing but what c times of vr, ठीक है, और पाइ मोडल के लिए मैं जो लिखा था, आपको अगर यादार होगा, तो पाइ मोडल के लिए मैं जो लिखा था, आपको अगर यादार ह लिखा था, Vs और यहाँ पर लिखा था, इनके अगर मैं बात करूँ तो देखे, उसको में क्या लिख सकता हो, it can also written as what, 1 plus yz by 2, यहाँ पर क्या लिखा था, मैंने z, pi model के लिए z लिखा था, यहाँ पर आया था, आपके पास y into 1 plus yz by 4, और यहाँ पर क्या आया था, 1 plus yz by 2 इसा कुछ लिखा था मने, ठीक है, तो आप यह परमेटर को उस तरीके से भी लिखो, तो भी आपको से मिल जागा, कोई दिक्कत नहीं, खेर यह सब चीज़े तो आपको पता हो नहीं चाहिए, यह परमेटर को क्या लिख सकते, B परमेटर को, C परमेटर को, ठीक है, यह सब इसा कला, इसार प्लस अट, इस तरीके से लिख सकता हो, ठीक है, और सिमिलार नीम, आइस को क्या लिख सकता हो, आगे जाके जा и is equals to what, IR+, Ic, और आपको पता, add नोर लोड पे करन कतनी है, आपके पास, add लोड कोई connected ही नहीं, तो लो लोड करन कतनी है, जिसका म install के lifetime히 लेगे अगर मैं इसी Vs को यहाँ पर ले लो तो देखे अगर मैं इसके across की मतलब supply voltage देखू तो VC is nothing but what, ए पूरा का पूरा impedance multiply by this I, I is nothing but what, Ic and this, इसके across की voltage आगे this is Ir, sorry Vr, Vr plus this impedance multiply by I, it will give me what, Vs, it will give me what, Vs, इस तरीके सिद्धेगा, suppose अगर मैं वहाँ पे KVL apply कर दू, suppose अगर मैं supply side में करे KVL अप्ला कर देखे मुझे क्या मिलने वाला है, तो applying KVL in input side, ठीक है, applying KVL applying KVL at the input side, at the input side, at the input side, देखे मुझे क्या मिलने वाला है, अगर मैं महाँ पे KVL अप्ला कर देखे विएस इन्टू इसको मैं ऐसा में लिख सकता हूँ, इस तरीके से मैं लिख सकता हूँ, लेकिन जो आए आए आएगा आए कि इसके बराबर है, बटा अगर आप देखोगे तो आए कि इसके बराबर है, इसको मैं लिख सकता हूँ, अगर मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, तो इसका मतलब क्या हो जाए कि मेरे पात जो फिलाल जो करंट आरी करंड केसे आरी, ध्यूर मतलब क्या जो करंट आरी मेरे पास फिलाल करंड क केसे अगर आप उसको अच्छे सा पिलिख में क्या पास घूर दो सब्सथी इस तरीके से दिखाओ, कहां से दिखाओ मैं उसको थोड़ा अच्छे से दिखा सकता हूँ तो उसमें देखी मैंने क्या था? जो रिसिवेंग एंड की होल्टेज थी उसको मैं रेफरेंस माना था और जो आपके पास सेंडिंग एन होल्टेज होती तो मैं इसको फाइंड करता था कि सब्सक्राइब मैंने वी आर को क्या मान लिया? अब इस में से जाने वाली करण अब मुझे देखने कि वी आर को करण आ रही है और को कौन सी है? अब मैंने आपको इतना बोला उसके करणिंग तो आपको मेरे साब से समझ में आई गया होगा कि फिलाल जो करण आरी अब आपको इतना समझ में आ रहा है तो देखिए क्या होगा आपके पास आई सी करण आएगे कैसे करण आएगे आई सी करण आ रही है तो मुझे एक बात बोलो यह कैसा करण आएगा इस इंटो आर प्लस जे ओमेगा इसको मैं डग एक से लिग देता हो टीक है आई सी वी आई सी अगे आट इस टाफ से यहां पर एक जगह पर हमें गलती बोला था गलती क्या है उस आई सी को तुम कैसा लिखोगे इसको अगे एक और तरीका बताओंगा आगे यह क्या आपके पास अगर आप उसको देखोगे ना Ic को में क्या दिख सकता हो, Ic को देखी कैसे लिखा जा सकता है, एक और तरीका है मैं उसको बदाऊंगा आगे, don't worry about it, ठीके Vr है, Vr की इसमें क्या करना पड़ेगा, मुझे Ic plus R को add करना है, लेकिन Ic कैसा है, Ic ऐसा है exactly उसके parallel में आ जाएगा भई यह, ठीके तो यह क्या मेरे पास आ जाएगा, this will be nothing but Ic into R, इस तरीके से आ रहा है मेरे पास है, ठीके, यह क्या मेरे पास Ic into R, इस तरीके से आ रहा है भई, बास समझ मैरी, similarly मैं क्या करूँगा, J times of what Ic plus XC, ऐसा में बोल रहा था, अब देख इसा आता है, exactly उसके opposite में आ जाता है, ठीके, तो यह अगर Ic है तो उसको perpendicular, यह उसको ठीक है, उसको वैसे form में भी नहीं लीका, तो यह से भी आपको मिल जाएगा, क्योंकि अभी तक मैंने आपको समझाया है, क्योंकि मैं Ic को समझाया है, क्योंकि मैं बोला था यहाप यह इसको इसको I is equal to what Ic, अब देख सकते हैं, अगर Ic है तो इसको replace कर देता हूँ, जैसे देखे, this will become I is equal to what Ic, so this will be Ic into R plus, j omega ल को में XL लिख दो, so j times of XL plus what VR, इस तरीके से, this will be Ic multiply by R plus j times of Ic into XL plus what VR, this is equals to what VS, टीक है, देखे, अब तक मैंने जो भी आपको पढ़ाया, उसका according म मैंने क्या बोला, जब भी मैं पाइज़ार डिग्राप किया हो, तो मैं reference क्या लेता था, रिस्विंग अग्वल्टेज लेता था, यहाँ पी में जो reference लेने वाला हो, that is nothing but return in voltage, अगर मैं उसको reference ले रहा हुथ, देखे, मैं इसको कैसे दिखा सकता हूँ, ऐसा, आपके पास, यह आएगा, आपके पास, V, R, JQ, मैंने reference voltage ले रख किया, अब circuit में जो current आ रहे है, आपके पास, सिर्फ एक ही current आ रही, कुनसी current आ रहे है, आपके पास, the current which is coming into the picture, in this particular circuit, is only the current, कुनसी current आपके पास है, charging current है, क्योंकि यहापे तो current जा रहे, 0 Ampere, so I is equals to what I say, and I is equals to what I say, तो तीनो current कैसे है रहे हैं, तीनो current सेम है, तीनो current कुनसी है, सेम है, कुनसी current, I is equals to, I is equals to I, which is equals to what I say, इसका मतलब क्या current कैसे आ रहे, purely capacity of nature के current आ रहे, कापासिटर current 90 degree लिड करेगी, अगर रहे 90 degree लिड कर रहे हैं, तो भई मैं उसको यहापे दिखा दू, कैसा, so this will be what I say, which is 90 degree leading to what racing in voltage, अगर ऐसा है, उसके बाद मैं क्या करूँगा, देखे मुझे क्या करना पड़ेगा, I say into what R लिखना पड़ेगा, ठीके, तो यह आईसे वाला component है, उसके exactly in phase में, VR में उसको add कर रहा है, तो ठीके, उसको आईसे ऐसा लिख दे तो मैं, ऐसा लिख दूँ उसको मैं, यह क्या आजागा मेरे पास, this is nothing but I say into R, इस तरीके से current आजागी मेरे पास, अगर इस तरीके से आ रहा है, तो देखे भाई, उसमें और क्या कर सकता हो, देखे, मैंने IR का component लिख दिया, IR का component लिख दिया, मैंने VR का component लिख दिया, अब सिर्फ एक के बजगा, क्या बजगा, आपके पास IC into what, XL वाला component बजग गया, अब यह क्या करेंगा, 90 degree lagging, तो इसका मतलब क्या, इसको मुझे ऐसा दिखाना पड़ेगा, 90 degree lagging करण को, क्योंकि IC के corresponding voltage आएगी, तो कैसी दिखने पड़ेगी मुझे, IC plus, यह यह times of what, XL है, तो इसको 90 degree leading मतलब भी ऐसा, ठीके भाई, ऐसा दिखाना पड़ेगा, क्योंकि IC current है, तो उसके corresponding voltage आएगी, वो तो 90 degree lagging आएगी आएगी, इस तरीके से, sorry, inductor के लिए लिख रहा हूँ, तो उसके current जो आएगी, voltage यह करेगी, यह करेगी, यह क्या करेगी, यह क्या करेगी, यह क्या करेगी, इसको, इसको exactly, perpendicular होना जाएगी, so this is nothing but what, i into x है, यह क्या आगा है, i into x हो जाएगा, बास समझ मैं आगी, और जो voltage आएगी, आपके पास कौन सी, vs, vs क्या होगी, इस तिनों का addition, यह क्या आजाएगा आपके पास, this will be nothing but, vs, this will be nothing but, vs, this will be nothing but what, vs, तो आपके इसमें से एक बात देखने के लिए, समझने के लिए मिली, क्या, vs का value in terms of, in case, vs का value in comparison with vr, अगर देखे तो कैसे नजर आ रहे, गर उसको देखे तो देखे, तो फिरेंटा एफेक्ट आपनको basically क्या बोलता है, वह एफेक्ट आपनको बोलता है, कि अगर light loaded या no load condition होगी, तो उस case में जो circuit में current आएगी, कौन से current आएगी, charging current आएगी आपके पास, charging nature की current आएगी, अगर इस type की current आएगा आएगा आपके पास, और अगर इस type की current आ रहे तो उसके corresponding voltage आएगा आपके पास, voltage rising inside का, that will be more than the what, sending inside voltage, इसका मतलब कि rising inside की voltage, अगर sending inside की voltage से अगर जाता होगी, तो उस case में अपने पास जो effect देखने के लिए मिलेगा, that will be what, it will be not the current effect, और current effect में जो आपके पास voltage drop देखने के लिए मिल रहे है हापे, वो कैसे देखने के लिए मिल रहा है, यह सारी के voltage drop मतलब कि add होते जा रहे है, किसमें rising in voltage में add होते जा रहे है, और इस तरही किसमें add होते जा रहे है कि, वो उसके phase opposition में आ रहा है, उसके चक्कर में, मतलब उसकी होज़े से क्या हो जाएगा आपके पास, Vs का value आ रहा है, Vs का value कैसा आ रहा है, Vr के comparison में बहुत छोटा आ रहा है, Vr is greater than Vs, ठीक है, समझ मेरी बात, इसका मतलब कि है, जो inductive compensation होगा, उसको लगाना वहाँ पर ज़रूरी होगा, क्योंकि inductive compensation क्या करेगा, तो charging current है, मतलब charging current है, exactly उसका अगर effect को nullify करना है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, inductive current का वहाँ पर रहना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, अगर inductive current अगर अगर आपन उसमें लगा देंगे, मतलब कि अगर जो receiving inside है वहाँ पर अगर अगर आपन सब उस inductor लगा देंगे, तो ओ क्या करेंगा, जो effect को क्या कर देगा, कम कर देगा, तो exactly उसके parallel inductor लगा दिया, capacitor की वज़े से आने वाली current कोई सी थी आपके पास IC की नेचर की ती, अभी यह क्या कौन सी current आ जाएगा इसमें, इसमें कौन सी current आएगी, इसमें जो current इंटर करेंगी, that will be what IL, ठीक है, और जो इससे निकलेगी current, okay, so यह minus J times of IL, ठीक है, अगर इसे effect को अगर अपनको nullify करना आएगा, यह उसके effect की वज़े से जोनिवाली receiving in voltage है, उसको अगर sending inside voltage के equal, अगर अगर आपनको रखना होगा, तो उसके लिए अपनको inductive compensation session in parallel with what receiving inside अपनको लगाना पडएगा, so that it will reduce the effect of her entire effect, बात समझ मैं की, अब बात करते नेक्स आपिक के बाएगा.